तीसरी टिप है जब भी आपको पास्ता बनाना हो तो आप इसे पहले भिगो कर रखें दो गंटे पहले पानी डाल कर और इसे हम छोड़ देंगे इस तरीके से इसके बाद जब हम पास्ता बनाएंगे तो इसे उबलने में लगने वाला टाइम बहुत ही कम लगेगा और इसे बनाना बहुत ही आसान हो जाएगा।